हेलोट फ्रेंट, लूट मॉर्निंग। हम लोटुक्त करने के लिए भूँच चुके हैं रांची रोड चेशन करने चाहिए, इसके बाद जमोद। जमार कर दिया था रात में फिर आया है रांची रोड चेशन और चेशन में टिकट कंफर्म हो गया उसके बाद हम लब फिर निकल पड़े प्लेटफर्म पर आठ दस में था ट्रेन हम लोगा आजिरोड से कलकता जाने के लिए और हम लोग उस सेट जाने वाले है काफी टाइम था हम लोग पास इसलिए हम लोग फिर इदा उदर घूम रहते हैं और घूमने के बाद फिर हम लोग ट्रेन के उस पटी हम लोग पार हो रहे हैं कि आपको राची रोट का देख रहे हैं स्टेशन इस तरह दिखेगा उपर से कि यह पूल है उभर वीज वाला राची रोट का और हम लोग स्टेशन के इंटिजार किये और इसको बाद हम लोग पकड़ लिए कि इसको बाद कि सुबह हम लोग पहुंचे हैं कि प्रगता कि हवड़ा वेज और आपको सामने दिखाते हैं हवड़ा वीज किस तरह का दिखता है सामने से बहुत ही सुंदर है अभी रात है अभी 37 बज़ दर अधर रात में और काफी दर हम लोग बेट किये यही है स्टेशन है आपका कलकता स्टेशन कि लास्ट इस्टोर भी जहीं तक है कि हाची रोट से चलती है ट्रे और यह है आपका हावड़ा व्रीज देखा सकते हैं सुबहा होगा उसको बहुत किलियर देखेगा अभी रात है बहुत गर्मी लग रही थी कि उतरते समय है कि हम दे सकते हैं कितने भी भी लगी है टेक्सी के लिए नंबर लगाया गया है लोग लगा पर इसलिए आपको पादर भी नजरा रहा होगा लाइनिंग से है और हम लोग वेट कर रहते हैं सुबह होने का अधर दस बज़े से इधर कुछ खुलता नहीं है मार्केट तो हम लोग सुबह का वेट किये बस इस्टेंड पर और आप दे सकते हैं तो अधा सुबह हो चुका है कि अब बहुत लंबा चुड़ा इस्टेशन है आप दे सकते हैं कि अब दे सकते हैं सुबह हो चुकी आप देख रहे हैं ब्रीज यह आपको जो पिला पिला दीख रहा होगा वो टेक्सी है आपको टेक्सी ही करके आपको जाना पड़ेगा बस है टेक्सी है और अला गारी भी है सामने साबको इस तरह दिखेगा हवड़ा ब्रीज और दे सकते हैं सारे सरकारी बस लगी हुए है यही है बस इस्टेन के सामने ही जस्ट है हवड़ा ब्रीज और बस भी लगी है टेक्सी लगी हुए और और अला गारी भी आपको मिल जागी फिर हम लोग निकल चुके टेक्सी में बटके होटल की और हम लोग पहली बार था कलकता ट्रिप और हम लोग कि सोपिंग के लिए आए हुए हैं तो कटा कपड़ा का साधी का सोपिंग के लिए आए हैं और इते सकते ही यह नदी है नदी क्या समूंदर बोल सकते हैं बहुत लंबा चुड़ा है बारी के लिए हैं लोग आते हैं कि अब देखने जा रहे हैं हम लोग होटल कि काया कि बोल रहा था कि दुकान वाले लोग बोल रहते हैं कि कि दस बज़े से इधर नहीं खुलती है मार्केट भी और होटल भी नहीं मिलता है तो हम लोग निकल पड़े होटल की फ्लास के लिए प्रणड़े के बहुत मुसरकत के बाद हम लोग को होटल मिला भी तो गली जैसा तो हम लोग गेस्ट के लिए राखा गिया था फिर वहां से फिर कुछ देर के बाद रूम खाली हुआ दस बज़े तक तक तब फिर हम लोग दूसरे रूम में फिर स्रिफ्ट हो गया है और वहां से फिर फ्रेस होके फिर हम लोग निकल पड़े हम लोग सोपेंग के लिए इस तरह का पर बेट दीख रहा हुआ कि पंखा है और बहुत गर्मी था हम पर गताम है